PLASTOTECH the world of plastics में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम जो है KEBA PLC में हीटिंग जोन्स के बारे में सीखेंगे। हीटिंग पेज के बारे में आज हम थोड़ा डिटेल में जानेंगे कि क्या होता है हीटिंग जोन्स में, हीटिंग पेज पे tolerance high, tolerance low, cool prevention time, nozzle heater time base, ये सारी चीज़ें दोस्तों हम इस वीडियो में आज की सीखने वाले हैं। उम्मीद करता हूँ आप नए हो, पुराने हो, नहीं जुड़े हो PLASTOTECH से तो जुड़ जाइए, क्योंकि आपका समय इंपॉर्टेंट है, तो इस समय सीखने को मिलेगा बहुत सारी चीज़ें। आपको सिंपली ये माउस को फॉलो करना है। ये माउस का देख रहे हैं आप एरो, इसको बस आप येलो वाला जो है, येलो और वाइट सेक्शन, इसको फॉलो करिए। और उसके साथ साथ इन सब चीज़ों को और डिटेल में जो कि मैंने एक्सप्लेन किया है, समझाया है, हमारा ऐप है PLASTOTECH, उसको डाउनलोड कर लीजिए। सारी चीज़ें लिंक में मैंने दे दिया है। उसका जो है कोर्स है, आपका injectionmolding machines का वीडियो कोर्स है, वीडियो के माध्यम से हमने हर एक चीज़ को बहुत डिटेल में सिखाया है ताकि आप हर चीज़ जान जाओ, कोई चीज़ आपसे अधूरी ना छूटे। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले यहाँ पे आप देख रहे हो हीटिंग जोन्स करके लिखा है, तो अब जो है आपका हीटिंग पेज है, इसीलिए यहाँ पे दोस्तों हीटिंग जोन्स करके लिखा है। तो इस हीटिंग जोन्स का मतलब क्या होता है, ये आप बैरल देख रहे हो, ये जो आपको ये सेक्शन पूरा दिख रहा है, ये क्या है आपका बैरल है। अब बैरल में यहाँ पे आप देखिए, ये सबसे पीछे का सेक्शन है, यहाँ पे लिखा है क्या, डिग्री सेल्सियस। अब यहीं से मटेरियल जो है, जहाँ पे 125 लिखा है, ये आपका हॉपर यहाँ पे कनेक्ट होता है, तो हॉपर से मटेरियल यहीं पे चार्ज होता है। तो इनको अलग-अलग जोन्स में बांटा गया, जैसे अलग-अलग टेम्परेचर है 185, 188, 179, 125। तो दोस्तों इनको अलग-अलग जोन्स कहा गया है। तो ये एक जोन हो गया, ये दूसरा जोन हो गया, ये तीसरा जोन हो गया, ये चौथा जोन हो गया और ये आपका नोजल हो गया। तो इस तरीके से यहाँ पे है। और ये KEBA की पीएलसी यहाँ पे आप देखिए यहीं पे दिखा रहा है कि आपका जो फीड जोन है, जहाँ मटेरियल फीड होता है पीछे का हिस्सा, जो आपका पहला जोन है, वहाँ पे जो है किसी किसी में यहाँ से फर्स्ट शुरू होता है और ज़्यादातर मशीनों में जैसे 1 2 3 4 ऐसे करके आप सेट कर सकते हो। तो वो आपको समझाने के लिए है जोन्स, तो उसमें कंफ्यूज मत होइए, 1 2 3 4 से मतलब नहीं है। अ, कहीं जोन 1 जैसे लिखा है, आपको क्या होगा, डायरेक्ट लिखा हुआ मिल जाएगा कि ये जो है नोजल का टेम्परेचर है, तो ये 1 2 3 4 इस तरीके से। तो यहाँ पे क्या करना है आपको, सिंपली जो है यहाँ का, यहाँ पे देखिए सेट। अब इस सेट का मतलब क्या है, यहाँ पे आप टाइप करोगे टेम्परेचर, अपने अलग-अलग जोन्स का टेम्परेचर टाइप करोगे। जैसे यहाँ पे देखिए हमने टाइप कर दिया 220, 220, 220, 220, 220, 165, इस तरीके से टाइप्ड है। अब जो है ये एक सेटिंग है, अ, कोई मतलब पर्टिकुलर सेटिंग नहीं है, ऐसा मत टाइप कर दीजिएगा आप। ये सिर्फ, अ, एक पेज का फोटो है जिसमें, जिसके माध्यम से मैं आपको सिखा रहा हूँ। सेटिंग आप अपने मटेरियल के हिसाब से करिएगा, कौन सी चीज़ कहाँ ज़रूरत है।
तो यहाँ पे दो, देखिए दोस्तों, आपने सेट किया कितना? 220 हमने कितना सेट किया? 220 टेम्परेचर सेट किया। यहाँ कितना आ रहा है निकल के? 145 ये जो है आपका एक्चुअल टेम्परेचर यहाँ पे दिखाएगा। ये जो आपका बैरल है यहाँ क्या दिखा रहा है? ये एक्चुअल मतलब आ, आपकी मशीन पे कितना टेम्परेचर आ रहा है, इससे मतलब नहीं कि आपने कितना सेट किया है। सेट तो आपने यहाँ पे 220 कर रखा है, यहाँ पे आ रहा है 185। यहाँ पे आपने जो है 220 सेट कर रखा है, 220 आ रहा है 188। तो इस प्रकार से समझना पड़ेगा। टेम्परेचर को हमेशा जो है दोस्तों डिग्री सेल्सियस में मशीनों में नापा जाता है। तो यहाँ पे आपको डिग्री सेल्सियस में लिखा हुआ मिल रहा है। अब टॉलरेंस हाई, ये टी ओ एल का मतलब जो है ना दोस्तों, इसको टॉलरेंस कहते हैं। अब यहाँ पर टॉलरेंस हाई लिखा है, यहाँ पे लिखा है टॉलरेंस लो। इसका मतलब क्या होता है? टॉलरेंस हाई में जैसे 20 20 20 करके सेट है और टॉलरेंस लो में भी 20 20 करके सेट है। अब इस बात को समझिएगा थोड़ा ध्यान से, पहले भी मैं बहुत सारी वीडियोस में समझा चुका हूँ, लेकिन जो ये वीडियो देख रहे होंगे नया, उनको समझने समझने के लिए ज़रूरी है। यहाँ देखिए जैसे 220 लिखा है और हाई टॉलरेंस आपने सेट किया 20, तो इसका मतलब है कि 220 में 20 टेम्परेचर ऊपर तक जाएगा, हाई जा सकता है, जैसे 240 तक जाएगा। जैसे ही 240 का टेम्परेचर जो है वो क्रॉस करता है, वैसे ही यहाँ पे आपका अलार्म आ जाएगा, मतलब मशीन पे आपका अलार्म आ जाएगा। वैसे ही लो टॉलरेंस, जैसे 20 का आपने लो टॉलरेंस, 20 का लो टॉलरेंस दिया, आपने सेट किया 220, जैसे ही 220 से नीचे मतलब माइनस ट्वेंटी करिए, मतलब तो कितना हो जाए, 220 में से 20 घटा देंगे तो 200 आ गया। तो जैसे ही 200 डिग्री, जो कि 200 डिग्री है, 200 डिग्री से कम होगा आपका टेम्परेचर, तो तुरंत क्या होगा दोस्तों, वहीं पे जो है आपका अलार्म आ जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा किस तरीके से आप हाई टॉलरेंस, लो टॉलरेंस, ये सारी चीज़ें सेट करते हो। तो ये आप हीटिंग जोन समझ गए होंगे। अब जो है यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग है। Cool prevent time, cold protection time भी कह लीजिए, कूल प्रिवेंट टाइम कह लीजिए, वो टाइम दोस्तों आप यहाँ सेट करोगे। अब आपके दिमाग में सवाल होगा कूल प्रिवेंट टाइम क्या होता है, कोल्ड प्रोटेक्शन टाइम क्या होता है। इसका एक चार पाँच मिनट का वीडियो मैंने बना के दिया हुआ है, यूट्यूब पे आप चले जाइएगा, देख लीजिएगा, वहाँ थोड़ा डिटेल में हमने समझाया था, तो आप सीख जाओगे कोल्ड प्रोटेक्शन टाइम क्या होता है। इसमें क्या होता है, जो एक ओवरऑल समरी दे देता हूँ आपको। जैसे कि आपका स्क्रू होता है, तो स्क्रू में एक यहाँ पे टेम्परेचर सेट किया, यहाँ पे एक टाइम सेट किया जाता है कि जिसमें क्या होता है कि पूरी तरीके, जैसे आपका सारा टेम्परेचर आ गया यहाँ, जैसे मान लीजिए यहाँ दो मिनट हमने सेट कर दिया कोल्ड प्रोटेक्शन टाइम, तो यहाँ पे सारा टेम्परेचर आने के बाद दो मिनट जो है एक्स्ट्रा जो है वो आपका लेगा टाइम मशीन स्टार्ट होने के पहले। इसलिए इसको रखते हैं, इस क्यों रखते हैं दोस्तों, इसको इसलिए रखा जाता है ताकि क्या होता है, जैसे यहाँ टेम्परेचर दिखा दिया, ऊपर ऊपर का हिस्सा जो है आपका गर्म हो जाता है, लेकिन जो स्क्रू के अंदर का है तो वहाँ पे जो है थोड़ा ठंडा रह जाता है, तो उस ठंडेपन को हटाने के लिए वहाँ पे भी हीट देने के लिए थोड़ा टाइम बढ़ा लिया जाता है, उसको हम कहते हैं कोल्ड प्रिवेंट टाइम या कोल्ड प्रोटेक्शन टाइम। इसका जो डिटेल वीडियो है उसमें और बेहतर आप समझ पाओगे।
या तो फिर आप हमारा कोर्स डाउनलोड कर लीजिएगा PLASTOTECH ऐप में जो है injectionmolding का एनरोल करके, तो वहाँ पे इन चीज़ों को डिटेल में सीख जाएंगे। ये दोस्तों स्टैंड बाई टेम्परेचर दिया गया, स्टैंड बाई टेम्परेचर के लिए। अब एक एक चीज़ों को एक्सप्लेन करना यहाँ पे थोड़ा टफ होता है वहाँ पे, इसीलिए हमने इसका कोर्स बनाया था ताकि जो है ज़्यादा बेहतर तरीके से वहाँ पे मैं आपको एक्सप्लेन कर सकूँ। फिर यहाँ पे दो, दोस्तों क्विक चेंज सेट टेम्परेचर है, यहाँ क्विकली जो है आप सेट टेम्परेचर को चेंज कर सकते हो। प्लस माइनस सेट टेम्परेचर यहाँ पे आप सेट कर सकते हो टॉलरेंस के लिए। क्विक चेंज टॉलरेंस हाई यहाँ पे आप कर सकते हो, क्विक चेंज टॉलरेंस लो आप जो क्विकली करना चाहते हो तो यहाँ पे जो है कर सकते हो। नो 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 का फंक्शन है, जीरो है, यहाँ पे एक टाइप करके इंटर दबा दोगे तो यस हो जाएगा, वो फंक्शन एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों नोजल हीटर कॉन्टैक्टर। अब जो नोजल में जो आपका हीटर होता है कॉन्टैक्टर से, तो उसका, उसके बारे में यहाँ पे नोजल किस तरीके से आप परफॉर्म कराना चाहते हो, नोजल का जो हीटर होता है, नोजल हीटर टाइम बेस पे करना चाहते हो तो यहाँ पे वन करके यस कर सकते हो। टाइम बेस पे आप नोजल हीटिंग को ऑन करना चाहते हो, नोजल हीटर ऑन टाइम कितने सेकंड का रखना चाहते हो, नोजल हीटर ऑफ टाइम कितने सेकंड का रखना चाहते हो, तो ये चीज़ें आप कर सकते हो, ये सेटिंग्स कर सकते हो। ये ज़रूरत होती है आ, कुछ स्पेशल फंक्शंस में जब आपको अच्छी नॉलेज हो जाएगी तो आप कर लोगे। इसके लिए जो है हमारा कोर्स जो है देखिए, एनरोल करिए PLASTOTECH the world of plastics में। मिलते हैं दोस्तों अगला वीडियो। आ, कुछ भी समझ में आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा वीडियो, और जुड़े रहिए दोस्तों PLASTOTECH the world of plastic से। Thank you, have a nice day. जय हिंद, जय भारत दोस्तों।